Hello everyone, welcome to my YouTube channel Infinite Online Classes. Guys, आज का हमारा टॉपिक है केमिस्ट्री। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, एक मिनट, आपके मन में तो एक डाउट आ गया होगा, अरे मैम तो डेली हर सैटरडे बायो का वीडियो अपलोड करती थी, जूलॉजी से रिलेटेड वीडियो देती थी, बट अचानक ही केमिस्ट्री क्यों? सो गाइज, आप सब जानते हैं ना कि केमिस्ट्री कितनी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, तो हमें भी केमिस्ट्री को भूलना नहीं चाहिए क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में केमिस्ट्री का भी मुख्य योगदान है। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं केमिस्ट्री के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग पॉइंट्स आपको बताते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो हम बात करते हैं व्हाट इज़ केमिस्ट्री, क्योंकि आज का टॉपिक यही है केमिस्ट्री, और हम आज आपको केमिस्ट्री के इंट्रोडक्शन के बारे में बताएंगे। हम आपको आज केमिस्ट्री का इंट्रोडक्शन देंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज़ केमिस्ट्री। सबसे पहले हम केमिस्ट्री की बात करेंगे, केमिस्ट्री है क्या। तो बात जान लें कि केमिस्ट्री को हम हिंदी में रसायन विज्ञान बोलते हैं। ओके, तो चलिए हम जानते हैं केमिस्ट्री के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। जनरली रसायनों का अध्ययन केमिस्ट्री या रसायन विज्ञान कहलाता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो फादर ऑफ केमिस्ट्री कौन है गाइस? तो केमिस्ट्री का पितामह या फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री हम लोवोसियर को कहते हैं। फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री कौन है? लोवोसियर। केमिस्ट्री में केमिकल और पदार्थ द्रव्य के बारे में अध्ययन करते हैं। केमिस्ट्री के अंतर्गत या रसायन विज्ञान के अंतर्गत हम क्या करते हैं? केमिकल्स और पदार्थ द्रव्य के बारे में अध्ययन करते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, प्रकृति। प्रकृति दो सब्सटेंस से मिलकर बनी होती है। तो चलिए हम देखते हैं वो दो सब्सटेंस कौन-कौन से हैं गाइस। तो पहला जो सब्सटेंस है वो है पदार्थ, जो दिखाई दे, जिसका कोई आयतन हो तथा जिसमें भार हो, मतलब जो हमें दिखता हो, जिसमें आयतन हो और भार हो, उसे हम क्या बोलते हैं? पदार्थ। अब हम बात करते हैं ऊर्जा। ऊर्जा मतलब एनर्जी, जो दिखाई ना दे, जिसका कोई आयतन ना हो तथा जिसमें कोई भार ना हो, that is called energy, यानी कि उसे हम क्या बोलते हैं? ऊर्जा। चलिए अब हम नेक्स्ट पॉइंट की गाइस बात करते हैं। केमिस्ट्री में हम पदार्थों का अध्ययन करते हैं। किसका अध्ययन करते हैं? पदार्थों का। अब हम बात करते हैं इस पे कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक की, यानी कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अगर हम बात करें तो गाइस फर्स्ट टॉपिक है मैटर इन आवर सराउंडिंग्स, हमारे आसपास के पदार्थ। सेकंड टॉपिक है एलिमेंट कंपाउंड एंड मिक्सचर, तत्व यौगिक और मिश्रण। अब हम थर्ड टॉपिक की बात करेंगे एटॉमिक स्ट्रक्चर, यानी कि गाइस परमाणु संरचना। फोर्थ टॉपिक पीरियोडिक टेबल, आवर्त सारणी zero to top. Next topic है मेटल एंड नॉन मेटल्स, धातु और अधातु। Next topic atoms and molecules, परमाणु एवं अणु। Next topic acid base and pH value, अम्ल क्षार एवं पीएच मान। नेक्स्ट टॉपिक पॉलीमर्स, यानी कि बहुलक। नेक्स्ट टॉपिक है हाइड्रोकार्बन। चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
First alkane, alkene and alkyne. Basic introduction of chemistry की अगर हम बात करें गाइस, तो पदार्थ पदार्थ दो प्रकार के होते हैं। First living, second non living. Living का मतलब होता है सजीव और नॉन लिविंग का मतलब होता है निर्जीव। गाइस, हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको बताने की कि सजीव और निर्जीव क्या है, क्योंकि आज तो बच्चा बच्चा जानता है सजीव और निर्जीव क्या है। तो इसीलिए हम आगे बढ़ते हैं। पदार्थ की अवस्थाएं। सामान्यतया हम पदार्थ की तीन अवस्थाएं ठोस, द्रव, गैस ही जानते हैं, लेकिन वैसे पदार्थ की पांच अवस्थाएं होती हैं। अब देखते हैं गाइस पांच अवस्थाएं कौन-कौन सी होती हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं। इंटरेस्टिंग पॉइंट्स हमने बात की थी ना ऊपर, तो हम आज पांच अवस्थाओं के बारे में आपको बता रहे हैं। फर्स्ट है सॉलिड, सेकंड है लिक्विड, थर्ड है gas, fourth plasma and fifth है बीईसी, मतलब कि बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। पहला ठोस, द्रव, gas, plasma and Bose Einstein condensate. Next की अगर हम बात करें गाइस ठोस की, यानी कि सॉलिड। ठोस के अणु एकदम पास पास होते हैं, सटे हुए होते हैं एकदम, उसे हम क्या बोलते हैं? ठोस। ठोस का घनत्व ज़्यादा होता है। नेक्स्ट, ठोसों का आकार और आयतन निश्चित होता है, उनका आकार एकदम निश्चित होता है, कोई आकार उनका निश्चित नहीं होता है। अंतराणविक बल स्ट्रांग होता है, किसका? ठोस का। नेक्स्ट है द्रव, यानी कि लिक्विड। गाइज इनके अणु दूर दूर तक रहते हैं, जैसे कि लिक्विड आप सब समझ रहे होंगे, लिक्विड में बहुत सी चीज़ें आती हैं, पानी है, दूध है, ये सब लिक्विड ही तो है। जिस बर्तन में डाल दिया उसी का आकार वो ले लेते हैं, इनका आकार निश्चित नहीं होता है, इसको जिस बर्तन में रखो उसी का आकार ग्रहण कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है गैस। अब चलिए, इनका ना आकार निश्चित होता है और ना ही आयतन, इनके अणु बहुत दूर दूर तक रहते हैं। प्लाज्मा की बात हम करते हैं गाइस। पदार्थ की यह अवस्था तारों पर पाई जाती है। किस पर? तारों पर। जनरली प्लाज्मा का निर्माण गैस से ही होता है। गैस को आयनीकृत करने पर प्लाज्मा का निर्माण होता है। नोट, यहाँ पे एक नोट है गाइस, तो प्लीज आप ध्यान दीजिएगा। सूर्य पर पदार्थ की प्लाज्मा अवस्था ही पाई जाती है। किस पर? सूर्य पर। किसकी अवस्था? पदार्थ की अवस्था, सॉरी गाइस, पदार्थ की प्लाज्मा अवस्था ही पाई जाती है। अब चलिए हम बात करते हैं प्लाज्मा के बारे में, कुछ पॉइंट जान लेते हैं। प्लाज्मा की खोज किसने की थी गाइस? तो प्लाज्मा की खोज 1879 में विलियम कुक्स ने किया, लेकिन प्लाज्मा का नाम 1928 में लैंगम्यूर नामक साइंटिस्ट ने दिया। Next point, BEC Bose Einstein condensate, इसकी खोज 1024 टू 25 में भारतीय वैज्ञानिक सत्येंद्र नाथ बोस और विश्वविख्यात वैज्ञानिक आइंस्टीन ने किया था।
गाइज, जैसा कि आप सब जानते हैं, ये तो होगी केमिस्ट्री के इंट्रोडक्शन के बारे में हमने बात की। अब बात हम करते हैं कि आप सब सोच रहे होंगे अरे मैम तो बायो की वीडियोस देती थी, फिर अचानक से केमिस्ट्री क्यों? तो गाइस, हम कोशिश करते हैं कि बायो के साथ साथ आपको केमिस्ट्री भी प्रोवाइड, केमिस्ट्री की नोट्स भी प्रोवाइड कराएं। तो चलिए, अगर आपको इसमें से कोई प्रॉब्लम क्रिएट हुई हो या कोई भी क्वेश्चंस आपके मन में हो या कोई डाउट हो तो प्लीज़ हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर आप अपना क्वेश्चन पुटअप कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।